तो तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आप salam mobile ही चलाते हैं, न्यू सिम है जो, अगर आपके सिम में कोई प्रॉब्लम आ रही है या फिर कोई भी एक्टिव करने में किसी भी चीज़ की, तो आप उसे कंप्लेन कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको salam mobile ऐप को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं कस्टमर कंप्लेंट्स, यहाँ पे करेंगे क्लिक। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको salam mobile number डायल कर देना है अपना, और यहाँ पे ईमेल डायल कर देनी है और यहाँ पे डिटेल में आपको लिख देना है कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। ओके, और यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम को सिलेक्ट कर लेना है। बिल एंड पेमेंट, यानी पेमेंट की कोई प्रॉब्लम है या फिर प्रोडक्ट एंड सर्विस की कोई प्रॉब्लम है या फिर सिम एक्टिव नहीं हो रही है उसकी चीज़ से कोई कंप्लेंट करनी है। कस्टमर एक्सपीरियंस यहाँ पे, तो आप यहाँ पे सेंड कर देंगे तो ये आपकी कंप्लेन हो जाएगी। अगर आप अगर आप डायरेक्ट कांटेक्ट करना चाहते हैं इनसे तो आप क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं contact यूज़, इसी पर करेंगे क्लिक और यहाँ पे इनका customer care number भी है, कॉल सेंटर नंबर, और यहाँ पे इनका Whatsapp number है, व्हाट्सएप पे भी आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो सोचा दोस्तों, बहुत से एक भाई ने मेरा किया था कि यहाँ पे आप फिर से भी वही डिटेल डाल के your name, email और सबमिट ये करके सेंड कर सकते हैं, और नहीं तो डायरेक्ट बहुत ही यानी अच्छे मेरे ख्याल से जो मेरी अगर एक्सपीरियंस के हिसाब से तो डायरेक्ट आप कॉल करेंगे या फिर व्हाट्सअप करेंगे, वो सबसे बेटर रहेगा। ठीक है, तो दोस्तों यही थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन थी। मेरे एक भाई ने कमेंट किया था, मैंने एक सिम परचेस किया, उस पर वीडियो बनाया, सिम एक्टिव किया, तो थोड़ी उनको कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, तो उन्होंने बोला कि कस्टमर केयर से कैसे कांटेक्ट करें। तो मैंने उस भाई उस भाई के लिए, उन भाइयों के लिए जो भी प्रॉब्लम आ रही है उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो thank you दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। Thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए अपना ख्याल रखें।